सभी दोस्तों को नमस्कार, राम राम सा, स्वागत है आपका RAITHAN यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं, आपके लोक देवता वाली सीरीज चल रही है, यानी जिसे हम लोग पूरे राजस्थान जीके में एंटीबायोटिक सीरीज नाम दिया है, वहीं पर आप लोग लोक देवता उसमें और लोक देवताओं की ये शायद चौथा पार्ट या पांचवा पार्ट होना चाहिए कि बड़े बड़े लोक देवता है। मैं आपको चार चार पाँच पाँच मिनट में करके साथियों लोक देवता कंप्लीट करा रहा हूँ और ऐसा नहीं है कि हम लोग अधूरा छोड़ रहे हैं, एक पूरा सीरीज के रूप में लेके चल रहे हैं साथियों। और अपना समय की बचत कीजिए, अपना रिविजन कीजिए और आपको कोई लंबा टाइमिंग नहीं देनी इसमें। आपके मैं कहूँगा यदि आप लोग बोर भी हो गए, क्या कहा मैंने, यदि आप लोग अपने आप को बोरिंग भी महसूस कर रहे हैं साथियों, तो वहां भी आप लोग आराम से पांच दस मिनट अपना यहां मनोरंजन के रूप में इस सीरीज को पढ़ें, अच्छा स्कोर प्राप्त करें। ऐसी शुभकामनाएं आपको हमारे अवर से हैं। और ये PDF आप लोग स्क्रीनशॉट लेने की आवश्यकता नहीं है, RAITHAN बुक के नाम से हमारा टेलीग्राम है, उसे आप ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है और वहां से ये PDF एक साथ डाउनलोड करके अपने पास प्रिंट रखें ताकि ये बार बार उसी में आप नोट करें। आपकी ये कहूंगा कि पूरी जीवन कुंडली है ये प्रिंट। आइए स्वागत है। तो इस कड़ी में बात कर रहे हैं हम लोग लोक देवता देवनारायण जी की। दोस्तों देवनारायण जी का जो जन्म हुआ गोठ दड़ावता में हुआ। कौन सा गांव है? गोठ दड़ावता। मैं यहां आपको रोकना चाहूंगा कि यहां गोठ दड़ावता है और ध्यान रखना एक गोठ मांगलोद है। गोठ मांगलोद और गोठ दड़ावता में अंतर है, ये ध्यान रखना। एक क्या है हमारा गोठ मांगलोद, ये जो गोठ मांगलोद है, ये गोठ मांगलोद है, तो गोठ मांगलोद क्या है ये ध्यान रखना आप लोगों के नागौर में है और यहाँ पे दधिमती का मंदिर है। मैं इसलिए कह रहा हूं गड़बड़ मत करना, आने वाले समय में आपसे पूछेगा दधिमती माती का मंदिर है। गोठ दड़ावता एक जगह है साथियों, तहसील पड़ती है आसींद, ये ध्यान रखना तहसील आसींद है और आसींद में जो जगह है उसका नाम गोठ दड़ावता है। पिता का नाम सवाई भोज है, जाति से बगड़ावत थे, गुर्जर जाति का गोत्र बगड़ावत था साथियों, इसलिए गुर्जर जाति के जो भाई हैं इन्हें अपना आराध्य मानते हैं, देवता मानते हैं, क्योंकि गुर्जरों में पैदा हुआ इसलिए साथियों ये देवता है गुर्जर समाज के। जाति से क्या थे? बगड़ावत जाति से। ये जो इनके पिता सवाई भोज बगड़ावत यानी उनकी पत्नी और इनकी मां सेड़ू खटाणी गर्भवती थी। क्या होता है, विनायक के शासक दुर्जन साल हत्या कर देते हैं किसके? सवाई भोज बगड़ावत की। इनकी मां गर्भवती है और उनका नाम क्या है? सेड़ू खटाणी। दोस्तों ऐसा हमें किताबों में लिखा मिलता है, प्रैक्टिकल क्या पता हमें ध्यान नहीं है, लेकिन जो भी है किताबी ज्ञान के अनुसार पढ़ा रहे हैं। सेड़ू खटाणी गर्भवती थी और उधर हत्या कर देते हैं निर्दोष इनके पिता की। वहां से सोचा कि ऐसे करते हैं यहां से निकलते हैं और यहां से निकल के हम कहां चलें, मध्य प्रदेश चलें, क्योंकि मेरा पियर कहां है, मध्य प्रदेश में। तो वहां से रवाना हुई तो बताते हैं मालासेरी के जंगल चांदलिया गांव, यानी यहीं पर आसिंद के पास में बताते हैं, वहां इनका जन्म हुआ और जन्म अपने बच्चों को लेकर कहां चली आई, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में क्या था इनका पियर था।
बच्चा का नाम उदय सिंह रखा, इसलिए देवनारायण जी का बचपन का नाम उदय सिंह है। आगे तो बहुत से नाम है, भगवान उदल जी है, गुर्जर समाज के देवता हैं, बगड़ावतों के देवता हैं, आयुर्वेद की ज्ञाता है, औषधियों ज्ञाता है, लेकिन बचपन के नाम की बात करें उदय सिंह है। तो इसका मतलब बचपन कहाँ बीता? इनके ननिहाल में बीता, और ननिहाल कहाँ है? देवास में। सभी क्वेश्चन बनेंगे। देवनारायण जी का जन्म वहां हुआ, बचपन बीता देवास, और देवास में क्या है? इनका ननिहाल है। मित्रों पास में धार पड़ता है और वहां के राजा जयसिंह की पुत्री हमेशा ही बीमार रहा करती थी पीपल देव। तो भगवान देवनारायण जी हैं जो आप लोगों के आयुर्वेद के बहुत बड़े जानकार थे देवनारायण जी, और औषधियों के ज्ञाता थे। तो पीपल देव बीमार होती थी तो इसने जयसिंह को पता लगा यार कोई लड़का है और चमत्कार रूप से औषधियों से इलाज करता है, तो उन्होंने इन्हें बुलाया और ठीक कर दिया आयुर्वेद से, औषधियों से। धार नरेश जयसिंह ने अपनी पुत्री पीपल देव का विवाह देवनारायण जी से कर दिया। गया बचपन निकालने साहब और लिया आया भगवान से। तो ध्यान रखें आप लोग, ननिहाल भी मध्य प्रदेश में है और ससुराल भी मध्य प्रदेश में, और इन्हीं की मदद से वापिस अपने पैतृक उस पर अधिकार कर लेते हैं। तो आयुर्वेद का ज्ञाता हो गया साथियों, क्लियर बात समझ में आ गई हमारे आयुर्वेद। देखो एक सवाल और पूछ सकता है, आयुर्वेद का ज्ञाता। दूसरा हम लोग कहेंगे कि औषधियों का ज्ञाता। क्या कहेंगे? औषधियों का ज्ञाता। और इन औषधियों में जिसका इस्तेमाल करते थे ये पूछ सकता है, तो वे कहेंगे हम नीम के नीम की पत्ती। कौन सी? नीम की पत्ती। ध्यान रखना, नीम की पत्तियों का विशेष स्थान होता था इसमें औषधियों में। आज भी देखा होगा आपने, कोई बीमार व्यक्ति होता है उसे पहली बार नहलाते हैं तो पानी में नीम की पत्ती उबाल के नहलाते हैं साथियों, ऐसा मानते हैं। बात क्लियर हुई? तो ये देवनारायण जी, आप देवनारायण जी के फड़ की बात करें तो देवनारायण जी की फड़ सबसे लंबी फड़ है दोस्तों, ये सबसे प्राचीन भी है। देखो इतनी प्राचीन तो है ही, सबसे लंबी है। और आपको फड़ देवी देवताओं को जो चित्रांकन होता है कपड़े पर, उसे हम लोग फड़ पेंटिंग कहते हैं। कपड़े पर देवी देवताओं के जो चित्रांकन होता है मित्रों, उसे हम फड़ पेंटिंग कहते हैं। तो देवनारायण जी की फड़ सबसे लंबी है, और सबसे लंबी है तो सर्वाधिक चित्र होंगे, और सर्वाधिक चित्रों के बारे में एक एक के बारे में हम इंट्रोडक्शन लेंगे तो वाचन में भी सर्वाधिक समय लगेगा, सीधी सी बात है। तो सर्वाधिक समय लगने वाली, सर्वाधिक लंबी, ये ध्यान रखें आप लोग। दूसरी बात, गुर्जर जाति का भोपा इसका वाचन करेगा, और जंतर इसमें क्या होता है, वाद्य यंत्र होता है। ये सब बातें हमें आनी चाहिए मित्रों, पता होना चाहिए। दूसरी बात देखिए, ये तो कहानी क्लियर, इसमें तो कोई डाउट नहीं है आप लोगों को, एक एक कहानी क्लियर। सवाल कैसे बना हमारा गलत नहीं जाएगा मित्रों, हमारा गलत नहीं जाएगा दोस्तों, चिंता मत कीजिए, आपका भाई आपके साथ है। और देखिए, और आगे हम लोग बात करें यहाँ पे, तो दोस्तों ये इनकी पत्नी की बात हो गई। आयुर्वेद औषधियों के ज्ञाते हैं और इसमें जो विशेषकर जिसका इस्तेमाल करते हैं वे क्या है, नीम की पत्तियां, ठीक है। तो आयुर्वेद या औषधियों का ज्ञाता और नीम की पत्तियों का विशेष रूप से इस्तेमाल होता है। देह त्याग, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अपने शरीर का देह त्याग कहाँ किया? देवमाली पड़ता है अजमेर में, वहां बगड़ावतों का गांव है। कौन सा गांव है? बगड़ावतों गांव कहते हैं, बगड़ावत निवास करते हैं। बता दें इनकी तपस्या में इनके पुत्र और पुत्री का योगदान भी था, बिल्ला और बिल्ली। मेला भाद्रपद शुक्ला सप्तमी को लगता है। मक्का की घाट में छाछ परोसी जाती है। सहयोगी माकड़ जी, हमको मेलों में पढ़ते हैं कई बार, माकड़ जी का मेला इन्हीं के सहयोगी थे और नाग पहाड़ अजमेर में इनका मंदिर है। ये पुस्तक है देखिए, बगड़ावत लोक काव्य, देवनारायण महागाथा लक्ष्मी कुमारी की पुस्तक है। क्या कहा मैंने? लक्ष्मी कुमारी की जो पुस्तक है, लक्ष्मी कुमारी की जो पुस्तकें हैं, एक तो बगड़ावत लोक काव्य और देवनारायण महागाथा। तो बगड़ावत लोक काव्य, देवनारायण महागाथा जो पुस्तक है वह किसकी है? लक्ष्मी कुमारी के। ये ध्यान रखना चाहिए आप लोगों को। ये तो है देव बाबा, लेकिन यहां देखिए देवनारायण, ये देव बाबा है, यहां आपको और समझना पड़ेगा। नंगला जहाज भरतपुर के, ध्यान रखना, और ग्वालों के देवता है। किनके देवता है? ग्वालों के देवता। नंगला जहाज भरतपुर के हैं, ग्वालों का देवता है। मेले में ग्वालों को भोजन करवाया जाता है। वाहन का नाम क्या है? भैंसा है। एलादी मरने के बाद अपनी बहन का भात भरा था। मूर्ति एक हाथ में झाड़ू है, दूसरे हाथ में लाठी है। सीधी सी बात है मेरे मित्रों, ये ग्वाल शब्द है ना, ग्वाल, और ग्वाल तो ग्वाल थे तो ग्वालों का देवता हो गया। मेले में ग्वालों को भोजन करवाया जाता है, ग्वाल तो भैंस चराता है, वाहन वैसा हो गया, और ग्वाल के हाथ में लाठी होती है, झाड़ू होती है सब। तो ये मित्रों अच्छा स्कोर आप लोगों को मिलेगा। या हमने देवनारायण जी की बात की, देव बाबा की बात करी, घंटे लग जाते हैं हमको देवनारायण जी पढ़ने में, मात्र मैंने पांच सात मिनट में आपको दिया है साथियों। टेलीग्राम से PDF प्राप्त कर लेना, परंपरावादी मत बनिए, आप जो परंपराएं चल रही उनको तोड़ दीजिए। लिखने और लिखवाने का जमाना गया है, प्रिंटेड नोट्स लो, अपने अपने सामने रखो, शॉर्टकट नोट्स रखो, उनमें लिखते जाइए लिखते जाइए, तो ये आप प्रिंट निकलवा लेना, इसका कोई चार्ज नहीं है साथियों। टेलीग्राम पर मेरे डाले हुए हैं, RAITHAN बुक के नाम से हमारा टेलीग्राम है। जो साथी RAITHAN के मोबाइल ऐप पे जाना चाहे बिल्कुल मोबाइल ऐप पे जाए, और जो पुस्तक पढ़ना चाहे RAITHAN की बिल्कुल पुस्तक भी मंगवाए। शानदार प्लेटफॉर्म है राजस्थान जीके का, आप दाएं बाएं बत पटके राजस्थान जीके RAITHAN चुन लीजिए आप लोग। Thank you, धन्यवाद, राम राम साहब।